हाई फ्रेंड्स मैं हूँ तौकिर आलम फ्रेंड्स आज का टॉपिक मेरे क्लासरूम से है आज मेरे क्लासरूम में एक स्टुडेंट ने पूछा I like to sing और I like singing क्या दोनों का सेंस एक है या फिर दोनों में कोई फर्क है यानि जब हम वह अब के बाद infinito का यूज करें या gerund का यूज करें तो क्या उन दोनों का meaning सेम होता है क्या हम अपने मर्जी के according infinito के जगा gerund या gerund के जगा infinito का यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपसे कहना पसंद करूँगा कि अगर आपके मन में कोई question है या अगर आपके पास कोई doubts है तो आप बे हिचक मुझसे share करें comment box में अपने doubts लिखें मैं आपके doubts पर वीडियो बनाऊँगा तो चलिए फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपके तरब से पूछे गए सवालों का जवाब देखते हैं तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहूंगा कि ये चार ऐसे words हैं यानि like, dislike, stop और begin जहां आप अगर इनके बाद infinito का यूज करते हैं तो उसका कुछ और sense होता है और अगर आप इनके बाद gerund का यूज करते हैं तो उसका अलग sense होता है क्या sense होता है आएए इस बात को बारीकी से समझे फ्रेंड्स जब आप like के साथ infinito लिखते हैं तो उसका sense होता है कि यह काम किसी खास मौके पर हुआ या किसी खास condition में हुआ लेकिन जब आप like के साथ जीरण का यूज करते हैं तो उसका sense होता है यह काम जनरली हमेशा हुआ या आम तोर पर रोज हुआ जैसे I like to sing मैं गाना पसंद किया मतलब उस जगह या उस माहुल में मैंने गाना गाना पसंद किया लेकिन अगर मैं कहूं I like singing तो इसका मतलब यह हुआ कि मैं गाना गाना पसंद किया यानि यह काम हमेशा मैं करना पसंद किया I dislike to call इसका मतलब गुआ मैंने उसे बुलाना पसंद नहीं किया यहां to call से यह पता चला कि कोई खास कंडिशन में उस माहुल में मैंने ऐसा करना पसंद नहीं किया लेकिन अगर मैं कहूं I dislike calling तो इसका मतलब गुआ मैं उसे बुलाना ना पसंद किया लेकिन इसका अंदुरुनी सेंस है कि जनरली मैंने ऐसा हमेशा किया Friends, लगता है आप इस बात को समझे नहीं Don't worry आईए इस बात को एक एक्जाम्पल के जरिए समझे यहां मैं आपको दो condition बताऊंगा और आपको इन दोनों में फर्क समयना होगा मान लिजे हम दो दोस्त हैं और किसी बात को लेकर हम दोनों के बीच में नाराजगी हो गई और हम अब बात नहीं करते हैं तो इस सेंस में मैं कहूंगा I stop talking इसका मतलब यह हुआ कि अब हमारी बात नहीं होती आम तोर पर अब कभी बात नहीं होती लेकिन फ्रेंट्स मान लिजे कि दो लोग किसी राज की बात कर रहे हैं और उसी वक्त कोई third person आ गया तो इस condition में सामने वादा चुप हो गया तो मैं आपसे कहूंगा He is stopped to talk तो इसका मिनी हुआ वह बात करना बंद कर दिया यहां मैं यह नहीं कहना चाहता कि वह हमेशना के लिए बात करना बंद कर दिया या वह रोज के लिए ऐसा करना बंद कर दिया लेकिन मैं यह यह कहना चाहरा कि उस माहुल में या उस कंडिशन में या उस वक्त उसने बात करना बंद कर दिया यानि जब तक वो आदमी वहाँ पर था उसने बात नहीं किया मैं भी उसके चले जाने के बाद उसने बात किया हो तो friends, यहाँ एक sentence के दो meaning है पहला मैंने उसे बात करना बंद कर दिया तो इसका ये मतलब हुआ कि अब मेरी उसे कोई बात नहीं होती और इसका दूसरा सेंस है कि मैंने उसे बात करना बंद कर दिया यानि उस कंडिशन में या उस वक्त मैंने उसे बात करना बंद कर दिया जब माहौल सही हुआ तो फिर मैंने उसे बात किया तो friends यही फर्क है infinitive और general की use में जब हम like, dislike, stop, begin के साथ infinitive का use करते हैं तो इस तरीके के sentences से यह पता चलता कि वह काम कुछ पल के लिए चला या किसी खास condition के लिए चला किसी खास माहौल के लिए था जैसे ही वह माहौल सही हुआ वह काम बंद हो गया लेकिन जब हम इन words के साथ जिरन का use करते हैं तो इस तरीके sentences से पता चलता है कि यह काम जनरली हमेसा चलता रहा या आम तोर पर रोज चलता रहा तो friends अगर लिखाओ he stopped to learn तो इसका मतलब हुआ वह सीखना बंद कर दिया उस हालात में उसने सीखना बंद कर दिया यानि यह उसका अंदरूनी sense है कि उसने कुछ पल के लिए ऐसा करना बंद कर दिया लेकिन अगर मैं काऊँ he stopped learning तो इसका मतलब है वह सीखने का काम बंद कर दिया यानि generally या काम हमेशा हुआ friends अगर मैं कहूँ he began to cheat me तो यहां begin to cheat का meaning है वह मुझे धोका देने लगा लेकिन इसका अंदुरूनी sense है कि ऐसा उसने हमेशा नहीं किया किसी harsh condition में किया या किसी special situation में किया लेकिन अगर मैं कहूँ he began cheating me तो इसका मतलब हुआ हुआ मुझे धोका देने लगा लेकिन इसका अंदुरूनी sense हुआ कि generally उसने ऐसा हमेशा किया या आम तोर पर उसने हमेशा ये काम किया तो उम्मीद करता हूँ friends कि आपको यह concept बड़े आसानी से समझ में आया होगा like, dislike, stop और begin के साथ का क्या sense होगा friends, last में मैं आपको एक और example बताऊंगा अगर मैं कहूँ मैं मुस्कुराना बंद कर दिया तो इसका दो sense है पहला sense यह है कि किसी खास condition में यानि मैं किसी कहा गया और वो मुसीवत में था तो उस वक्त मैंने अपनी smile, अपनी मुस्कुराहट रोक दी तो इस condition में मैं कहूँगा I stopped to smile यानि उस खास condition में उस माहौल में मैंने ये काम कुछ पल के लिए रोक दिया लेकिन friends, हो सकता है कि किसी बात को लेकर मुझे चोट पहुँची हो और मैं हमेशा के लिए मुस्कुराना बंद कर दिया या आम तोर पर अब मैं नहीं मुस्कुरा था तो यहां मैं जीरंट के यूज करूँगा और मैं कहूँगा I stopped smiling उमीद करता हूँ friends, आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आप अपने सभी दोस्तों को शेयर करेंगे friends, बहुत जल्दी मैं आपके लिए इंफिनीटू और जीरंट का पूरा कंसेप्ट लेकर आऊँगा ताकि अगर आप इंफिनीटू या जीरंट को लेकर कन्फ्यूज रहते हैं तो आपकी कन्फ्यूजन खत्म हो सके फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई friends, मेरे एक सब्सक्राइबर हैं और आपका नाव है असोग पटेल आपने comment box में पूछा कि right और correct में क्या फर्क है मतलब means right में सही होता है और correct में सही होता है तो फिर हम कैसे जाने कि कब हमको correct का यूज करना है और कब हमको right का यूज करना है क्या ये interchangeable है या इन दोनों में कोई फर्क है तो आइए friends देखें कि word correct और right में क्या फर्क है word correct denotes accuracy word right more of judgment किसी के बातों से accuracy का पता चलता है जबकि word right से किसी इंसान की judgment या किसी के फैसले का पता चलता है लगता है आप समझे नहीं आइए इस बात को example में बेहतर तरीके से समझे friends अगर लिखाओ 2 plus 2 equals 4 तो यहाँ पर हम कहेंगे it's correct या हम कह सकते हैं it's correct answer हम यह नहीं कह सकते हैं it is right answer क्योंकि इस sentence में आपको इसी का पता चलता है कि दो दो चार ही होते हैं इसमें कोई सक नहीं यह 100% सच बात है तो इस लिए हम कहेंगे it is correct answer या it is correct हम यह नहीं कह सकते it is right answer या it is right लेकिन friends आप यहाँ देखें it is right to help the poor beggars गरीब भिखारियों की मदद करना सही है मतलब किसी आदमी ने अपना ख्याल बताया कि गरीब भिखारियों की मदद करना सही है आगे वो कह रहा am I right? क्या मेरा ख्याल सही है या क्या मैंने सही कहा तो यहाँ दूसरा इंसान answer में कह सकता है yes you are right हाँ तुम ठीक कह रहे हो या तुम सही हो अब यहाँ पर right के जगह पर word correct का यूज नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ word right किसी इंसान के judgment या किसी इंसान की thinking के लिए आया हुआ है लेकिन यहाँ word right से यह पता नहीं चलता है कि इस बात में 100% accuracy है तो friends उमीद करता हूँ कि आपको यह बात समझ में आया होगा कि सही के लिए आप correct का यूज तब करेंगे जब आपके बातों में accuracy हो यानि सत्यापन हो या 100% वो बात सही हो तो आप correct का यूज करते हैं लेकिन जब आप कोई judgment दे या अपनी thinking बताएं तो उस वक्त सही के लिए आप right का यूज करते हैं